दोस्तों GB WhatsApp में ब्लू टिक, डबल टिक और ब्लू माइक्रोफोन किस तरह से हाइड किया जाता है ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन इस प्राइवेसी को डालने के बाद इसे हटाया कैसे जाता है, कैसे दोबारा से नॉर्मल किया जाता है GB WhatsApp को, ये बहुत सारे लोग नहीं जान पा रहे हैं। उन्हें प्रॉब्लम हो रही है ब्लू टिक को दोबारा लाने में, डबल टिक को दोबारा लाने में। आज के इस वीडियो में आप यही जानेंगे किस तरह से इस प्राइवेसी को हटाया जाता है और किस तरह से पहले की तरह व्हाट्सएप को नॉर्मल किया जाता है। GB WhatsApp के कुछ फीचर्स काफ़ी एडवांस हैं जो कि आपके नॉर्मल व्हाट्सएप में नहीं मिलते हैं, लेकिन उसको यूज़ करने के बाद लोग भूल जाते हैं कि किस तरह से उस प्राइवेसी को हटाया जाता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में यही जानेंगे। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए, अगर इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लास्ट में लाइक भी कर देना और वीडियो पे comment भी कर देना और सब्सक्राइब हो सके तो ज़रूर से कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए GB WhatsApp ओपन करेंगे, सबसे ऊपर में थ्री डॉट दिया है, इस पर क्लिक करेंगे, जीबी सेटिंग्स में जाएंगे, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में जाएंगे, कॉन्टैक्ट्स में जाएंगे। यहाँ देखिए सारे में चेक किया हुआ है, यानी कि मैंने सब कुछ हाइड करके रखा है। Hide blue tick, hide second tick, hide blue microphone, hide typing, hide recording, इन सब को अनचेक करने के बाद यहाँ ओके करते ही हमारा GB WhatsApp पहले की तरह नॉर्मल हो जाएगा। Blue tick, second tick, blue microphone, typing, recording सारा कुछ शो होने लगेगा। तो चलिए इन सबको अनचेक कर देते हैं। एक चीज़ यहाँ पे गौर कीजिएगा, हाइड सेकेंड टिक करने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा था use this mode on your own risk, message might get delivered received late. अगर ये ऑप्शन आप यूज़ करोगे, मतलब डबल टिक आप अपना हाइड करोगे तो आपको मैसेज लेट मिलेगा। बहुत सारे मेरे भाइयों को ये प्राइवेसी डालने के बाद प्रॉब्लम हो रही है, उन्होंने हमसे इसका सोल्यूशन पूछा तो इसका कोई सोल्यूशन है नहीं, आपको ये प्राइवेसी हटाना पड़ेगा तभी जाकर आपको मैसेज टाइम पे मिलेगा। उसी तरह यहाँ पे हाइड ब्लू माइक्रोफोन यूज़ कीजिएगा तो यहाँ पे इस तरह का आपको एक अटेंशन वाला मैसेज आएगा, use this mode on your own risk, messages might get delivered received late. तो अगर आप ये दोनों प्राइवेसी यूज़ करोगे, hide second tick, hide blue microphone, तो आपको मैसेज लेट मिलेगा। तो ये दोनों प्राइवेसी यूज़ करने से पहले ये बात आप समझ लो। तो चलिए अब मैं अनचेक कर देता हूँ, इसको ओके कर देता हूँ। अब ये मैंने कर दिया, अब मेरा व्हाट्सअप पहले की तरह नॉर्मल हो गया। GB WhatsApp बंद करके हम जैसे रिस्टार्ट करेंगे तो हमारा मैसेज जो है ब्लू टिक भी होने लगेगा, डबल टिक भी होने लगेगा, सामने वाले को साफ दिखाई देगा, डबल टिक भी ब्लू टिक भी। तो होप you guys आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, ये भाई का आपसे रिक्वेस्ट है। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you.